फाइच होकी ओलंपिक्स क्वालिफाइंड मैच खेलने के लिए इंडिया पहुंची जर्मनी टीम के कोच वैलेंटीन अलबर्ट और कैप्टन नाइक लॉरेंच ने मीडिया से बाचीत की वही अपने भारत आने के अनुभव पर कुछ कहते हैं कि भारत आकर भारत के खिलाफ खेलना ही हमारे लिए बहतरीन मौका होगा हाला कि यहां आने से हमारे समय और मौसम में काफी बदला हुआ है जो हमारे लिए चैलेंज है लेकिन पिछली गर्मियों में टीम इंडिया जर्मनी आई थी हमें बहतरीन मैच खेला था और डांस भी किया था ऐसे ही बहतरीन मैच की उमीद हम इस टूर्मिंट में भी है वहीं पिछ पर बात करते हुए कैप्टन कहती है कि यह पिछ बहुत बाउंसी है कई बार बॉल डाइवर्ट हो जाता है लेकिन हम धीरे धीरे इसके आधी हो रहे हैं वह आगे कहती है कि हर नई जगह के साथ एक नई चुनौती जरूर आती है हमारे लिए भी है लेकिन प्रैक्टिस के साथ हम इससे निकल जाएंगे वहीं कोच कहते हैं कि हमारे लिए हमाइने नहीं रखते हैं कि हमने पहले के टूर्नामेंट में कैसा प्रदर्शन किया हमारे लिए ये क्वाइलिफाइंग टूर्नामेंट बहुत जरूरी है तो हम बिल्कुल नए सिरह से ये टूर्नामेंट खेलना चाहते हैं कोच आगे कहते हैं कि टूर्नामेंट में जीत को लेकर हम पुरी तरह से आस्वस्थ हैं, हम बस बहतर गेम खेलना चाहते हैं और बाकी टीमों को करी टकर देना चाहते हैं.